स्वागत है आप सभी लोगों का इतिहास विषय के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के सुपर फास्ट रिवीजन के लिए। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने अपने प्रश्नों को जहां पर छोड़ा था, चलिए आज उसी के आगे स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो शेर शाह का मकबरा आप सबको याद होना चाहिए कि सासाराम में है। और ये सासाराम कहाँ पर है? आपके बिहार राज्य में है। तो बिहार राज्य के सासाराम में शेर शाह का मकबरा स्थित है। शेर शाह की मृत्यु कैसे हुई थी? तो शेर शाह की मृत्यु आपके कहाँ पर हुई थी? शेर शाह की मृत्यु कालिंजर में हुई थी। ठीक है, तो शेर शाह की मृत्यु कालिंजर में हुई और इसका मकबरा कहाँ पर है? सासाराम में है, जो कि बिहार में है। दिल्ली शहर की नींव किसने डाली थी? तो दिल्ली शहर की नींव अनंगपाल तोरमाण ने डाली थी। इस चीज़ को याद रखिएगा, अनंगपाल तोरमाण ने दिल्ली शहर की नींव डाली थी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं। प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था? प्रथम कर्नाटक युद्ध 1746 में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। इस चीज़ को आप रट लीजिएगा, प्रथम कर्नाटक युद्ध 1746 अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। आगे बढ़ते हैं। अंतिम मुगल बादशाह कौन है? तो अंतिम मुगल बादशाह यानी कि ये बात हो रही है अठारह की, बहादुर शाह जफर हैं। और बहादुर शाह जफर का दूसरा नाम है बहादुर शाह द्वितीय। ठीक है, जफर इनका सरनेम है। ठीक है, उनका पहले क्या नाम था? बहादुर शाह द्वितीय। साहिब बेखबर किसे कहा जाता है? तो साहिब बेखबर बहादुर शाह प्रथम को कहा जाता है। तो दोनों में अंतर आप ध्यान में रखिएगा। बहादुर शाह नाम से दो मुगल बादशाह थे, बहादुर शाह प्रथम को साहिब बेखबर कहा जाता है और बहादुर शाह द्वितीय अथवा बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल बादशाह थे। आगे बढ़ते हैं। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? तो कश्मीर का अकबर जैनुल आबदीन को कहा जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए प्रश्न है, जैनुल आबदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। आगे, इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था? इक्तादारी, इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ इल्तुतमिश ने किया था। तो इक्तादारी एक व्यवस्था होती है, एक प्रथा होती है, जिसका प्रारंभ किसने किया? इल्तुतमिश ने किया था। कुतुब मीनार का निर्माण किसने कराया था? तो इसी इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण कराया था। और किसकी याद में किया था? अपने गुरु बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण कराया था। तो इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण अपने गुरु बख्तियार काकी की याद में कराया था। आगे बढ़ते हैं। लाल बख्श किसे कहा जाता है? तो इसी इल्तुतमिश को ही लाल बख्श कहा जाता है। तो इल्तुतमिश के बारे में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास प्रश्न है, इन चीज़ को, इन सारे प्रश्नों को आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद गोरी ने प्रथम इक्ता किसे प्रदान किया था? तो मोहम्मद गोरी ने प्रथम इक्ता कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रदान किया था। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि मोहम्मद गोरी ने अपना उत्तराधिकारी भारत में किसे बनाया था, तो भारत में मोहम्मद गोरी ने अपना उत्तराधिकारी कुतुबुद्दीन ऐबक को ही बनाया था। आगे बढ़ते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर हुई थी। चौगान का मतलब आप यहाँ पर पोलो समझ लीजिए, पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। आगे बढ़ते हैं, इक्ता सेना का गठन किसने किया था? तो इक्ता सेना के बारे में हम अभी ऊपर पढ़ चुके हैं कि इक्ता सेना का गठन इल्तुतमिश ने किया था। आगे बढ़ते हैं, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन सा है? तो दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला पहला अफगान शासक बहलोल लोदी है। इस प्रश्न को यहाँ पर घुमाकर पूछा गया है कि दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला पहला अफगान शासक बहलोल लोदी है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि लोदी वंश की स्थापना किसने की? तो लोदी वंश की स्थापना इसी बहलोल लोदी ने किया था। दिल्ली सल्तनत की राजभाषा क्या थी? तो दिल्ली सल्तनत में जो कामकाज होते थे वो किस भाषा में होते थे? तो दिल्ली सल्तनत में जो कामकाज होते थे वो आपके फारसी भाषा में होते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। तो इसी लोदी वंश का शासक इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था। गुप्तचर विभाग को किसने संगठित किया था, यानी किसने बनाया था? तो गुप्तचर विभाग को अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने गुप्तचर विभाग का गठन किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चंगेज खां ने भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में किया था? तो चंगेज खां, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ने भारत पर आक्रमण किया और किसके शासनकाल में किया था? इसी इल्तुतमिश के शासनकाल में किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इब्न बतूता कहाँ का यात्री था? इब्न बतूता ये आपके मोरक्को के यात्री थे और ये भारत किसके शासनकाल में आए थे? ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आए थे। तो इब्न बतूता जो कि एक मोरक्को का यात्री था, वो भारत मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। आगे बढ़ते हैं, अलीनगर की प्रसिद्ध संधि कब हुई थी? तो अलीनगर की प्रसिद्ध संधि सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी। आगे अगला प्रश्न है, घोड़ा दागने और हुलिया लिखने की प्रथा किसके शासनकाल में प्रचलित थी? तो घोड़ा दागने और हुलिया लिखने, यानी कि जो सिपाही होते थे उनका क्या कद है, क्या काठी है, उनका हुलिया लिखा जाता था। और ये प्रथा किसने चालू की थी? ये प्रथा अलाउद्दीन खिलजी ने चालू किया था। ठीक है, बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने चालू किया? तो बाजार नियंत्रण प्रणाली आपके अलाउद्दीन खिलजी ने ही चालू किया था। तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में चार पांच चीज़ें हैं, याद रखिएगा। घोड़ा दागने की प्रथा, हुलिया प्रथा, बाजार नियंत्रण प्रणाली और गुप्तचर विभाग, ये सब अलाउद्दीन खिलजी ने ही स्टार्ट किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
विजयनगर साम्राज्य की प्रथम राजधानी कौन सी है? तो विजय विजयनगर जो साम्राज्य है वो कर्नाटक में है और इसकी पहली राजधानी कौन सी थी? हम्पी थी। और विजयनगर साम्राज्य की दूसरी राजधानी कौन सी थी? दूसरी राजधानी पेनुकोंडा थी। तो विजय विजयनगर साम्राज्य बहुत ही प्रसिद्ध साम्राज्य था आपके मध्यकालीन भारत में, जिसकी पहली राजधानी हम्पी और दूसरी राजधानी पेनुकोंडा थी। इस चीज़ को आप रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? तो सन आप ध्यान में रखिएगा 1336। 1336 में हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने मिलकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। आगे बढ़ते हैं, हम्पी किसके अवशेष हैं? तो हम्पी अभी-अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि विजयनगर साम्राज्य का पहली राजधानी थी, इसलिए हम्पी विजयनगर साम्राज्य के अवशेष हैं। हम्पी कहाँ पर है? तो हम्पी कर्नाटक में तुंगभद्रा नदी के किनारे है। तो कर्नाटक राज्य में तुंगभद्रा नदी के किनारे हम्पी स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हुई थी। यानी कि जिस समय विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी उस समय दिल्ली का जो शासक था वो मुहम्मद बिन तुगलक था। और किसने किया था? 1336 में किया था और दो लोगों ने मिलकर किया था, हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृष्णदेव राय के राज राजगुरु कौन थे? तो कृष्णदेव राय के जो राजगुरु थे, जो दरबार में कृष्णदेव राय के गुरु थे, उनका नाम है व्यास राज। तो व्यास राज कृष्णदेव राय के जो है राजगुरु थे। आगे बढ़ते हैं। आंध्र भोज किसे कहा जाता है? तो आंध्र भोज इन्हीं इन्हें यानी कि कृष्णदेव राय को ही कहा जाता है। तो कृष्णदेव राय को आंध्र भोज के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। बहमनी राज के संस्थापक कौन है? तो बहमनी राज की स्थापना किसने की थी, यहाँ पर ये पूछा जा रहा है। तो बहमनी राज की स्थापना अलाउद्दीन हसन गंगू ने किया था। तो इसको तो हम लोग सिर्फ गंगू के नाम से ही याद रखते हैं। तो जो गंगू भाई साहब थे उन्होंने बहमनी राज की स्थापना किया था। बहमनी राज की राजधानी क्या थी? तो जो बहमनी राज था इसकी राजधानी गुलबर्गा थी। तो गुलबर्गा बहमनी राज की <clears throat> राजधानी हुआ करती थी। आगे बढ़ते हैं। बहमनी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बहमनी वंश का अंतिम शासक कलीमुल्ला था। तो ये जो कलीमुल्लाह हैं ये बहमनी वंश के अंतिम शासक थे। आगे हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मुगल शासकों का क्या क्रम है? तो मुगल शासकों का आपको क्रम बताना है। और मुगल शासकों में आपको पता है सबसे पहले बाबर आए। बाबर के जो बेटा था उसका नाम हुमायूं था। हुमायूं के बाद अकबर आए, अकबर के बाद जहांगीर आए, जहांगीर के बाद शाहजहां आए, शाहजहां के बाद औरंगजेब आए, औरंगजेब के बाद बहादुर शाह प्रथम आए। और बहादुर शाह प्रथम के बाद भी बहुत सारे मुगल बादशाह थे, लेकिन वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम वहाँ यहाँ पर उनको नहीं पढ़ते। तो ये क्रम आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर जहांगीर के बचपन का नाम सलीम था, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। शाहजहां के बचपन का नाम फरीद था, इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये आज के लिए हमारे पास महत्वपूर्ण प्रश्न थे। इसके आगे के प्रश्न हम लोग अपने अगले लेक्चर में सॉल्व करेंगे। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।